Income tax act का Section 111A बात करता है short term capital gain on shares and equity oriented mutual funds. Good morning friends, मैं Nilesh Ujjainkar. इस वीडियो में हम बात करेंगे short term capital gain on equity shares और इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड्स के बारे में। Section 111A बात करता है इक्विटी शेयर्स और इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड्स से होने वाले short term capital gain के बारे में। तो short term capital gain क्या होता है? Short term capital gain किसे कहते हैं? जब भी हम कोई इक्विटी शेयर्स या इक्विटी म्यूचुअल फंड्स परचेस करने के बाद 12 महीने के अंदर उसे बेच देते हैं तो उसके ऊपर जो प्रॉफिट होता है, जो गेन होता है, उसे short term capital gain कहते हैं। जब भी हम कोई इक्विटी शेयर्स या इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड्स को परचेस करने के बाद 12 महीने के अंदर उसे बेच देते हैं तो उसके ऊपर जो प्रॉफिट होता है उसे short term capital gain कहा जाता है। और अगर हम उसे 12 महीने के बाद बेचते हैं तो उसे long term capital gain कहा जाता है। इसी प्रकार अगर हमें लॉस होता है तो उसे short term capital loss कहा जाता है। और short term capital gain के ऊपर 15% के रेट से Income Tax लगाया जाता है। 15% ये एक स्पेशल रेट ऑफ Tax है। अगर आपका short term capital gain होता है तो उसके ऊपर 15% के हिसाब से Income Tax लगाया जाता है। अब बात करते हैं कैरी फॉरवर्ड ऑफ लॉसेस की। अगर हमें short term capital loss होता है तो उसे हम अगले साल में कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, अगले साल में उसे ले जा सकते हैं। इसके लिए हमें हमारा Income Tax रिटर्न दाखिल करना होगा और उस Income Tax रिटर्न में हमें जो लॉस हुआ है उसे दिखाना होगा, उसे डिस्क्लोज करना होगा। Short term capital loss carry forward करने का सबसे बड़ा फ़ायदा हमें ये मिलने वाला है कि अगर अगले साल में हमें कोई प्रॉफिट होता है, अगले सालों में अगर हमें short term capital gain होता है तो उसमें से हम पिछले सालों में जो हमें लॉस हुआ था वो लॉस हम कम कर सकते हैं, माइनस कर सकते हैं, जिससे कि अगले सालों में जो हमें Tax लगने वाला है वो Tax हम बचा सकते हैं। तो ये थी जानकारी short term capital gain के बारे में। आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपको यूज़फुल लगी होंगी।